कैसे हो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का मेरी चैनल के ऊपर। दोस्तों डिस्क्रिप्शन में WhatsApp Group और Telegram का लिंक दिया गया है, किसी को भी हमारे साथ जुड़ना हो तो वो क्लिक लिंक के ऊपर क्लिक करते ही आप हमारे साथ जुड़ जाओगे। यहाँ पर जो भी एनालिसिस कर रहा हूँ वही एनालिसिस सिखा भी रहा हूँ, उसका डेमो लेक्चर का वीडियो डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वो वीडियो भी आप ज़रूर देखिएगा, बहुत ही अच्छा फ़ायदा होगा आपको। TATA COMMUNICATION की अगर मैं बात करता हूँ तो स्टॉक बहुत ही एक छोटी सी रेंज में घूम रहा है। सो, जब तक ये रेंज के बाहर नहीं निकलता है कुछ नहीं होने वाला है। लेकिन लंबे समय का अगर मैं चार्ट देखता हूँ तो स्टॉक के अंदर कंटिन्यूसली 220 रुपीज़ से लगातार लगातार ये तेजी बनी हुई है और स्टॉक्स एक अल्टीमेट लेवल पर पहुंच गया है 1440। कितना बैगर हुआ दोस्तों, समझ रहे हो मेरी बात को। तो यहाँ पर भी ट्रेडिंग करना है तो हम ज़रूर से कर सकते हैं, लेकिन इन्वेस्टिंग नहीं किया जा सकता, वरना आप लोग फंस सकते हो, ठीक है। सो ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव की अगर मैं बात करता हूँ, सो आने वाले दिनों में आपको 1400 रुपीज़ से लेके 1400 रुपीज़ से लेके 1390 रुपीज़, दस रुपये की रेंज बता रहा हूँ, चौदह सौ रुपये का स्टॉक है और मैं बात कर रहा हूँ दस रुपये की रेंज की। यहाँ पर आता है स्टॉक तो आप ज़रूर से लॉन्ग पोजीशन बना सकते हो और फिर क्लोजिंग बेसिस के ऊपर आपको एक स्टॉप लॉस मेंटेन करना है 1385 रुपीज़। सो TATA COMMUNICATION COMMUNICATION के अंदर किसी को भी काम करना हो तो ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव काम ज़रूर कर सकते हो। अगर स्टॉक लोअर लेवल नहीं दिखाता है और 1490 के ऊपर का सस्टेन दे देता है, क्लोजिंग दे देता है, तो फिर ये स्टॉक्स नीचे नहीं आएगा और, और भी हायर लेवल्स हमें आने वाले दिनों में दिखाई दे सकते हैं। बट जो रेंज बताई है उसी रेंज में काम कीजिए, उसी तरह से काम कीजिए, ठीक है। पैसे आपके ज़रूर बनेंगे दोस्तों।
आई होप आपको ये सेशन अच्छा लगा होगा। गाइस, अगर मेरा एडवाइस आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। आपका भी कोई क्वेरी है तो लाइव सेशन में आके आप ज़रूर मुझे क्वेश्चन पूछ सकते हो। और सीखिए, सीखने के बाद काम कीजिए। डेम मैं जो भी एनालिसिस कर रहा हूँ उसका डेमो लेक्चर का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाला गया है, वो वीडियो देखिए, नॉलेज एक्वायर कीजिए, फिर काम कीजिए। कोई भी एक मेंटर चूज कीजिए, सीखिए और सीखने के बाद काम कीजिए। Good bye friends, take care, bye bye.